हाँ बेटा तो आज जो अपन शुरू करेंगे वो होगा आपका कोशिका भित्ति। हाँ पहले पढ़ा था कल कोशिका झिल्ली, जिसमें लास्ट में मैं आपको बता के गया था कि कोशिका झिल्ली के जो कि होती है आपकी अर्धपारगम्य झिल्ली या चयनित पारगम्य झिल्ली, जो चयन करते हुए चीज़ों को अंदर और बाहर करती है। और अंदर और बाहर करने के तीन तरीके बताए थे। आ, या तो वो करती है सक्रिय परिवहन जिसमें ऊर्जा का उपयोग करती है, या करती है निष्क्रिय परिवहन जिसमें दो तरीके होते हैं, विसरण और परासरण। ये पढ़ लिए थे अपन ने। निष्क्रिय परिवहन उसको कहते हैं जिसमें हम किसी भी प्रकार की ऊर्जा का उपयोग नहीं करते, केवल और केवल उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की तरफ़ चीजें गति करती है, राइट। ये अपन पढ़ चुके थे। फिर अपन देखें आगे तो आ, आज अपन पढ़ेंगे कोशिका भित्ति। तो शरीर जंतु कोशिका के अंदर कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, पर पादप कोशिका के अंदर कोशिका झिल्ली के बाद में पाई जाती है कोशिका भित्ति। तो कोशिका भित्ति पादपों में पाई जाती है। तो आपने ये देखा ही है कि जो जीव द्रव्य को कवक या पौधा जो है उसके जीव द्रव्य के बाहर एक निर्जीव आवरण पाया जाता है जिसको कोशिका भित्ति कहा जाता है। और कोशिका भित्ति जो है वो कोशिका को यांत्रिक सहायता भी देती है, मजबूती देती है, और कोई संक्रमण जो है जैसे जीवाणु का, विषाणु का, उस संक्रमण से भी बचाती है। और तो और ये दो कोशिकाओं के बीच में संबंध, संपर्क बनाए रखने के लिए भी ये काम करती है। ठीक है, अब देखते हैं अपन कि इसमें क्या क्या है, कोशिका भित्ति कैसी बनती है, पादप कोशिका कैसी होती है। देखो तो आज का टॉपिक है आपके कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति जीवाणुओं में कोशिका भित्ति पाई जाती है, सही बात है, वो प्रोकैरियोटिक कोशिका थी। आप यूकैरियोटिक कोशिका की कोशिका भित्ति पढ़ रहे हो, और खासकर पादपों में, कवकों में पाई जाने वाली कोशिका भित्ति, शैवालों के अंदर पाई जाने वाली कोशिका भित्ति, क्योंकि शैवाल भी एक तरह की क्या है, पादप है। तो ये सवाल आया भी था कि शैवाल की कोशिका भित्ति किसकी बनती है, शैवाल की कोशिका भित्ति किसकी बनती है। तो ज्यादातर बच्चों ने गलत किया, क्योंकि उन्होंने समझ लिया शैवाल जो है वो भी एक तरह का पादप है और पादप की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनती है, तो इसकी भी इससे ही बनेगी। लेकिन ध्यान देना है, मैं दोनों चीजें यहाँ पे लिख रहा हूँ, एक तरफ लिख रहा हूँ शैवाल की कोशिका भित्ति, एक तरफ लिख रहा हूँ पादप की कोशिका भित्ति, और अंतर क्या आता है आप खुद देखना। पादप की कोशिका भित्ति, दोनों में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है? तो कोशिका भित्ति का काम होता है जीवाणुओं से रक्षा करना, संक्रमण से रक्षा करना और कोशिकाओं के बीच में आंतरिक संबंध स्थापित करना जो काम होता है वो कोशिका भित्ति का होता है। शैवालों में ये कोशिका भित्ति जो बनती है आपके, वो बनती है सेल्यूलोज, सेल्यूलोज, गैलेक्टेंस, गैलेक्टेंस, ये भी एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है, मेनेंस, मेनांस, ये एक तरह की शर्करा कार्बोहाइड्रेट ही है मीठी, और calcium carbonate, calcium carbonate C A C O three, इनकी बनती है शैवाल की कोशिका भित्ति। जबकि पादप की कोशिका भित्ति जो है, पादप की कोशिका भित्ति वो किससे बनती है देखना, सेल्यूलोज, सर सेल्यूलोज तो इसमें भी था, hemicellulose, hemicellulose, cellulose, hemicellulose, pectin, एक तरह का जटिल कार्बोहाइड्रेट, और प्रोटीन, प्रोटीन। अब देखो इसमें और इसमें अंतर, कई बच्चे गलती करके आए थे उस टाइम पे भी, वापिस सुन लेना। शैवाल और पादप दोनों ही प्रकाश संश्लेषण करते हैं, ये सही बात है, पर शैवाल पादप नहीं है, है ना, यह अविकसित पादप बोल सकते हो आप। इनमें ना जड़ होती है, ना तना होता है, ना पत्ती होता है। आपने शैवाल पढ़ा भी है, एल्गी शैवाल, है ना, जैसे नील आपकी जो पानी के ऊपर तैरती रहती है, वो है तो प्रकाश संश्लेषण तो करते हैं, पर उनको आप पौधा नहीं बोल सकते। ये थैलोफाइटा में आते हैं, इनका थैली के आकार का चित्र होता है, और ये इनकी कोशिका भित्ति किससे बनती है, सेल्यूलोज, गैलेक्टेंस, मेनांस और कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है। जबकि पादप की कोशिका भित्ति सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज, पेक्टिन और प्रोटीन की बनती है। आया बेटा समझ में? ये आया समझ में आपको? हाँ हाँ। अब देखो कि ये कोशिका भित्ति किस प्रकार से बनी हुई होती है और क्या काम है इसका। दो कोशिकाओं के बीच में संबंध स्थापित करने वाला कौन होता है आपके? कोशिका भित्ति होती है। कैसे? तो ये जैसे मान लो कोई कोशिका है, इसके चारों तरफ ये आपका क्या है, कोशिका भित्ति, ये कोशिका भित्ति है, ठीक है। दूसरी सेल यहाँ पे बना देते हैं, ये मैंने दूसरी सेल बना दी। तो ये दो कोशिकाएँ, इसमें ये केंद्रक, वैक्यूल, है ना? केंद्रक, वैक्यूल इसमें बना दिया, माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, है ना, लाइसोसोम, राइबोसोम।
वैक्यूल क्या है वैक्यूल
वैक्यूल मतलब रिक्तिका, है ना, रिक्तिका पाई जाती है ना, रिक्तिका।
हाँ।
और इधर भी अंतर। अब इन दोनों कोशिका भित्तियों के बीच में जो कनेक्शन होता है वो होता है आपके मध्य पटली का, जो कि कोशिका भित्ति का ही एक भाग होता है। तो ध्यान रखना, कोशिका भित्ति किससे बनती है? सबसे पहले जो नई नई कोशिका बनती है उसके चारों तरफ सेल्यूलोज की, हेमिसेल्यूलोज की प्राथमिक भित्ति बनती है। क्या बनती है? प्राथमिक भित्ति, प्राथमिक भित्ति बनती है। ये प्राथमिक भित्ति जो होती है इसमें विभज्योत की कोशिकाएं पाई जाती है। क्या पाई जाती है? विभज्योत की कोशिकाएं। तो जैसे जैसे ये परिपक्व होती है और परिपक्व होने के बाद में ये क्या करती है, वापस विभाजन करती है अंदर की साइड में, तो उससे बनती है द्वितीयक भित्ति। क्या बनती है? द्वितीयक भित्ति। तो सबसे आपके ध्यान से सुनना, सबसे पहले आपके बनती है प्राथमिक भित्ति। तो अगर मान लो ये कोई कोशिका, इसमें सबसे पहले बनी प्राथमिक भित्ति, ये प्राथमिक भित्ति ऊपर बन गई है ना। कोशिका भित्ति का पहला भाग कौन होता है? प्राथमिक। अब ये प्राथमिक भित्ति खुद हो जाती है परिपक्व और नीचे विभाजन करके ये बनाती है द्वितीयक भित्ति। क्या बनाती है? द्वितीयक भित्ति। तो कोशिका के बाहर होता है आपके प्राथमिक भित्ति, फिर अंदर है आपकी द्वितीयक भित्ति जो कि विभाजन से बनती है। तो इस प्रकार से कोशिका भित्ति में दो चीजें तो बन गई, प्राथमिक भित्ति और द्वितीय भित्ति। अब दो कोशिकाओं के बीच में, जो प्राथमिक भित्ति और द्वितीयक भित्ति के अलावा दो कोशिकाओं के बीच में और क्या होती है इस कोशिका भित्ति के ऊपर होती है मध्य पटलिका। क्या होती है? मध्य पटलिका। ये एक कोशिका की मध्य पटलिका हो गई और इस प्रकार यहाँ पे ये द्वितीयक भित्ति, ये प्राथमिक भित्ति और ये मध्य पटलिका हो गई। तो यहाँ पे ये मध्य पटलिका आपस में देखो मिल रही है, है ना, जो इस कोशिका को भी सुरक्षा दे रही है, इस कोशिका को भी सुरक्षा दे रही है। तो ये मध्य पटलिका जो बनती है ये बनती है आपके कैल्शियम, कैल्शियम व मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का पेक्टिन के ऊपर जमाव होता है। किसके ऊपर? का पेक्टिन के ऊपर जमाव होने से बनती है, पेक्टिन के ऊपर जमाव होने से बनती है। अब सवाल पूछा गया था मध्य पटली के पटलिका बनी होती है, ऑप्शन में दे दिया था कैल्शियम पेक्टेट, मैग्नीशियम पेक्टेट, ए व ब दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो मध्य पटलिका बनती है कैल्शियम व मैग्नीशियम पेक्टेट से बनती है।
आया बेटा समझ में? मध्य पटलिका किससे बनेगी? कैल्शियम व मैग्नीशियम पेक्टेट से बनती है। अब इनका आप देखते हैं अपन कि ये क्या काम करते हैं और सुरक्षा कैसे मिलेगी। तो देखो, एक कोशिका भित्ति में तीन चीजें मेनली है। एक तो प्राथमिक भित्ति जो सेल्यूलोज से बनती है, फिर बनती है द्वितीयक भित्ति जो सेल्यूलोज और हेमीसेल्यूलोज के मिलने से बनती है, फिर आपके बनती है मध्य पटलिका, है ना, जो दो कोशिकाओं के बीच में मध्य पटलिका है वो कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट की बनती है। तो देखो सेल्यूलोज आ गया, हेमीसेल्यूलोज आ गया, कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट आ गया और प्रोटीन जो कि इनके बीच बीच में ऐसे लगे हुए रहते हैं, जो इनको और मजबूती प्रदान करेंगे। क्या करेंगे? मजबूती। ठीक है, तो चार चीजें हैं यहाँ पे आके। अभी जो ये निर्माण हुआ है इसको आप बोल रहे हो कोशिका भित्ति। तो ये कोशिका भित्ति में कितने भाग हैं? प्राथमिक भित्ति, द्वितीयक भित्ति और मध्य पटलिका। मध्य पटलिका। कई किताबों में ऐसा भी लिखा हुआ है कि जो ये द्वितीयक भित्ति होती है ये भी आपके और विभाजन करती है और फिर बनाती है तृतीयक भित्ति। क्या बनाती है? तृतीयक भित्ति। जैसे कोई जीवाणु है उनके अंदर तृतीयक भित्ति भी बनती है, तो ऐसे करते करते आपके तृतीयक भित्ति भी बन जाती है, तो और ज्यादा मजबूती मिल जाएगी। मतलब प्राथमिक, द्वितीयक, फिर तृतीयक और फिर मध्य पटलिका। तो चारों चीजें cellulose, hemicellulose, calcium magnesium pectate और प्रोटीन की बनके एक बड़ी सारी कोशिका भित्ति का निर्माण करते हैं। अच्छा, मध्य पटलिका जो होती है वो कैल्शियम और मैग्नीशियम के जमाव से बनती है। और सर कैल्शियम और मैग्नीशियम का अगर जमाव हो जाएगा तो फिर दो कोशिकाओं में संबंध स्थापित कौन करेगा? ये एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ऐसा सवाल आया हुआ अभी कि अगर आपने सर इधर पानी, इधर पानी और बीच में रख दी हड्डी कैल्शियम की बनी हुई, तो इधर का पानी इधर तो जा ही नहीं सकता, फिर आप इन दोनों में कनेक्शन कैसे करोगे? सही बात है। तो कोशिका भित्ति और मध्य पटलिका इनके बीच में दो कोशिकाओं को स्थापित करने के लिए, जोड़ने के लिए एक रास्ता होता है बेटा। इस रास्ते को कहते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा, जीव द्रव्य तंतु। क्या कहते हैं? जीव द्रव्य तंतु या फिर प्लाज्मोडेस्मेटा। मैं लिख रहा हूं यहाँ पे प्लाज्मोडेस्मेटा। ये क्या होते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा? इस कोशिका के अंदर जो भी ज्यादा चीजें बनी हुई है उनको इसमें भेजने के लिए एक रास्ता होता है। जीव द्रव्य तंतु होते हैं जो आड़े तिरछे यहाँ पे लगे हुए रहते हैं। जैसे एक यहाँ पे लगा हुआ प्लाज्मोडेस्मेटा, दूसरा यहाँ लगा हुआ। अच्छा, इधर कोई अगर सेल और है, अगर इधर कोई कोशिका और है और इसका इससे कनेक्शन करना है तो यहाँ पे भी प्लाज्मोडेस्मेटा होता है। तो दो कोशिकाओं को आपस में कोशिका भित्ति व मध्य पटलिका से जोड़ने का जो काम करता है वो करता है प्लाज्मोडेस्मेटा। अच्छा, इसको ये और सिंपल बनाऊं मैं यहाँ पे, तो ध्यान से देखना और सरल कर देते हैं इसको। प्लाज्मोडेस्मेटा क्या होता है? जैसे ये एक कोशिका, ये दूसरी कोशिका, तो ठीक है। अब इनके अंदर ये हो गई आपकी द्वितीयक भित्ति या तृतीयक भित्ति, प्राथमिक भित्ति और ये मध्य पटलिका, ठीक है, ये मध्य पटलिका हो गई। ऐसे ही इसमें ही बना देते हैं। ये रही कोशिका, द्वितीयक भित्ति, प्राथमिक भित्ति, और ये हो गई आपकी मध्य पटलिका। अब दोनों में मध्य पटलिका, अब इसका सामान इसमें भेजना है तो इन दोनों के बीच में संबंध कहाँ रहेगा? यहाँ पे आपके क्या रहेगा? प्लाज्मोडेस्मेटा रहेगा। यहाँ पे आपके क्या रहेगा? प्लाज्मोडेस्मेटा। मतलब हर एक जगह से पानी नहीं जाएगा, बस इस इस रास्ते से जाते हुए पानी इसके अंदर जाएगा। इस रास्ते से आते हुए यहाँ से सोडियम यहाँ पे आ जाएगा, प्रोटीन यहाँ पे आ जाएगा। तो जो प्लाज्मोडेस्मेटा बनते हैं वो आड़े तिरछे जीवद्रव्य तंतु होते हैं जो कोशिका द्रव्य को, दो कोशिकाओं की कोशिका द्रव्य को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। ये आया समझ में आपको कोशिका भित्ति सबको? हाँ, मेन चीजें क्या याद रखोगे कि कोशिका भित्ति का काम क्या? तो सर कोशिका भित्ति सुरक्षा देती है। अच्छा, किस किस में पाई जाती है? सर ये कवकों में होती है, पादपों में होती है, <clears throat> शैवालों में होती है। ठीक है भाई, ये तो चलो आ गया हमको समझ में। उसके बाद में कि भाई कोशिका भित्ति सुरक्षा के अलावा और क्या करती है? कि सर देखो ये यांत्रिक धक्कों से तो बचाएगी, है ना, हवा चल रही है, कोई पत्थर मार रहा है, उससे तो बचाएगी, साथ साथ में कोई जीवाणु इसमें संक्रमण भी नहीं कर सकता, है ना, क्योंकि ये इतना ज्यादा क्या है, टाइट है, सेल्यूलोज, फिर हेमी सेल्यूलोज, फिर कैल्शियम मैग्नीशियम पेक्टेट, फिर प्रोटीन, तो ये आर पार जा नहीं सकते। फिर ये दो कोशिकाओं के बीच में आपसी संपर्क बनाने में भी मदद करता है। आपसी संपर्क कैसे, अभी अपन ने पढ़ा प्लाज्मोडेस्मेटा होता है, तो उससे आपसी संपर्क भी कौन बनाता है, कोशिका भित्ति बनाती है। अच्छा, ये किसकी बनी हुई होती है? तो सर पादपों के अंदर तो ये बनी हुई होती है सेल्यूलोज, जो कि एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है, हेमीसेल्यूलोज जो कि एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है, पेक्टिन जो कि एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है, और प्रोटीन। ये चार चीजें होती है पादपों के कोशिका भित्ति के अंदर। अच्छा, और शैवाल की जो कोशिका भित्ति होती है वो बनती है सेल्यूलोज, गैलेक्टेंस, मेनांस जो कि मीठी शर्करा होती है, और कैल्शियम कार्बोनेट नामक खनिज लवण से बनती है। तो दोनों में अलग अलग थोड़ी भिन्नता आ जाती है। जो पादपों की कोशिका भित्ति होती है उनमें सबसे बाहर रहता है आपके प्राथमिक भित्ति। सबसे पहले जो कोशिका भित्ति बनती है वो होती है प्राथमिक भित्ति। उसमें विभाजन की क्षमता होती है, वृद्धि की क्षमता होती है। तो वो जब विभाजन करेगी और परिपक्व होगी तो उससे बनेगी द्वितीयक भित्ति। तो पहले प्राथमिक भित्ति बनी, फिर द्वितीयक भित्ति बनी। अच्छा, द्वितीयक भित्ति भी कभी कभी क्या कर लेती है, विभाजन कर लेती है और क्या बना लेती है, तृतीयक भित्ति बना लेती है, ताकि और ज्यादा मजबूती मिल जाए। फिर दो कोशिकाओं की कोशिका भित्ति के बीच में क्या पाई जाती है, मध्य पटलिका, जो कि एक कोशिका भित्ति का ही भाग है, जो कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टेट से बनता है। और इस कोशिका भित्ति और मध्य पटलिका में कोशिका द्रव्य को इधर और इधर करने के लिए या दो कोशिकाओं को जोड़ने के लिए या कोशिका द्रव्य के संबंध को स्थापित करने के लिए मध्य पटलिका में क्या होते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा। और वो प्लाज्मोडेस्मेटा क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे, एक कोशिका के कोशिका द्रव्य से दूसरी कोशिका के कोशिका द्रव्य में सामान को स्थानांतरण करते हैं। अब आया समझ में ये सारी चीजें बेटा?
चलो, ये हुई आपकी कोशिका भित्ति। तो चलो, कल अपन ने पढ़ा था कोशिका झिल्ली, आज अपन ने पढ़ लिया कोशिका भित्ति। शुक्रवार तक जो चीजें आप पढ़ोगे वो आपके टेस्ट में आएगी। आज हुआ है गुरुवार, कल आप पढ़ोगे शुक्रवार के दिन जो भी चीजें, अंतःप्रद्रव्यी जालिका है आ, या फिर राइबोसोम है, कुछ भी पढ़ोगे वो आपके कोर्स में सिलेबस में आएगा, ध्यान रखना। ओके, अब अपन जाते हैं नए, सबसे बाहर का आवरण पूरा कंप्लीट है, कोशिका झिल्ली।
सर
हाँ बेटा बोलो।
सर एक वो प्रोकैरियोटिक कोशिका में न्यूक्लियोइड होता है ना सर?
हाँ हाँ हाँ
सर वो थोड़ा वापस बताओ ना मुझे।
हाँ, न्यूक्लियोइड जो है बेटा वो एक तो आपके बिना झिल्ली का, बिना झिल्ली का केंद्रक होता है। क्या होता है? बिना झिल्ली का केंद्रक, जो प्रोकैरियोटिक कोशिका का नियंत्रण करने का काम करता है। दूसरा, न्यूक्लियोइड के अंदर पाए जाते हैं आपके गुणसूत्र। क्या पाए जाते हैं? गुणसूत्र। और उन गुणसूत्रों के ऊपर पाई जाती है जीन, और उस जीन से आपके जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं उनके अंदर प्रोटीन का निर्माण होता है। तो न्यूक्लियोइड को आपको सिंपल समझना है कि न्यूक्लियोइड जो है वो आनुवंशिक पदार्थ है प्रोकैरियोटिक कोशिका में पाया जाने वाला। ये डीएनए और आरएनए दोनों ही हो सकता है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर, और इनके ऊपर कोई झिल्ली नहीं पाई जाती, और इनके डीएनए के ऊपर पाए जाते हैं गुणसूत्र, मतलब इस न्यूक्लियोइड में पाया जाता है एक गुणसूत्र, और उस गुणसूत्र के ऊपर होते हैं आपके जीन, और उसी जीन से बैक्टीरिया या प्रोकैरियोटिक कोशिका है अपने लिए प्रोटीन बनाने का काम करती है। जैसे आपके गुणसूत्र आपके शरीर में आए तो उसने आपके शरीर को बड़ा कर दिया, नाक आंख कान अपने पापा मम्मी की तरह कर दिए, कुछ दादा दादी की निशानी भी आ गई क्योंकि अपने जीन तो सारे ही आए हैं। मम्मी पापा के जीन के साथ साथ में नाना नानी दादा दादी के भी जीन आए हैं, नाना नानी के साथ में उनके पापा मम्मी के जीन, तो ऑटोमेटिकली ये सारे जीन आज केवल और केवल मेरे पापा मम्मी के जीन मेरे अंदर नहीं है, पिछली हजारों पीढ़ियां जो है उनके जीन भी मेरे अंदर हैं। क्योंकि हर बार क्या हुआ है, आधे गुणसूत्र मदर आधे गुणसूत्र फादर। अच्छा पापा जो बने वो भी तो मदर और फादर से ही बने होंगे ना, तो उनके जीन भी आते हैं ऐसे, तो जीन आगे से आगे जाते रहते हैं। तो इस न्यूक्लियोइड में भी जीन पाए जाते हैं जो प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर प्रोटीन बनाने का काम करते हैं। ओके बेटा, हाँ अब अपन देखते हैं बेटा अंत झिल्ली का तंत्र। अभी तक जो आप पढ़ रहे थे वो सारा का सारा बाहर के साइड में था। कोशिका झिल्ली आपने पढ़ी वो भी कोशिका के बाहर थी, कोशिका भित्ति आपने पढ़ी वो भी कोशिका से बाहर थी। अब आप कोशिका के अंदर आ रहे हो जहां पे है आपके कोशिका द्रव्य, और उस कोशिका द्रव्य के अंदर आपको बहुत सारे तंत्र अंग दिखेंगे। क्या दिखेंगे? अंग। जैसे कि कोशिका के अंदर कौन कौन से अंग होते हैं, तो अपन ने पढ़ा था अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, केंद्रक, लयन काय, रसधानी, सूत्रकणिका मतलब माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक, परोक्सिसोम, ये सब के सब आपके किस में आते हैं?
कोशिका द्रव्य में पाए जाने वाले अंगों के रूप में। तो अब अपन कोशिका के अंदर चलते हैं। तो देखो, पहला मैंने नाम लिखा है अंत्य झिल्ली का तंत्र। अब आप सोचोगे सर अंत्य झिल्ली का तंत्र का मतलब आपने तो कभी नाम ही नहीं लिया। आपने बोला अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, लयन काय, रसधानी अंग। तो बेटा जितने भी अंग हैं इन सब के ऊपर झिल्लियां पाई जाती है। क्या पाई जाती है? झिल्लियां पाई जाती है, है ना। तो किसी किसी के अंदर एक झिल्ली होती है तो एकल झिल्ली अंग। सवाल पूछा हुआ है कि कोई दो एकल झिल्ली अंगों के नाम बताइए बोर्ड के एग्जाम में, है ना। एकल झिल्ली अंग कौन कौन से हैं आपके? जैसे कि आपके लाइसोसोम है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, लाइसोसोम है, आपके एक रसधानी है मतलब रिक्तिका, रिक्तिका है, गोल्जी काय है, ये सब एकल झिल्ली है, ठीक है। और एक और चीज ध्यान रखना कि जैसे मान लो मैंने लिखा अंतःप्रद्रव्यी जालिका, दूसरा मैंने लिखा गोल्जी काय, तीसरा मैंने लिखा लाइसोसोम, और चौथा मैंने लिखा यहाँ पे रिक्तिका, वैक्यूल, ठीक है। ये चारों के चारों ही आपके एकल झिल्ली वाले हैं और प्लस एक दूसरे से अंतर संबंधित है। अंतर संबंधित मतलब इनका इनका कार्य इससे जुड़ा हुआ है, इसका कार्य इससे जुड़ा हुआ है और इसका कार्य इससे जुड़ा हुआ है। तो एक ऐसा तंत्र बनता है एकल झिल्ली का, ये अंगों का ऐसा तंत्र बनता है कि ये जो काम करेगी इसका आगे का काम गोल्जी काय करेगा, गोल्जी काय का आगे का काम लाइसोसोम करेगा और लाइसोसोम आगे का काम रिक्तिका करेगी। इसका मतलब ये चारों के चारों आपस में अंतर संबंधित होते हैं, इसीलिए इनको अपन ने बोल दिया अंत झिल्ली का तंत्र। तो अपन अंत झिल्ली का तंत्र में ये चार चीजें पढ़ेंगे क्योंकि इनके कार्य जो होते हैं वो एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। हालांकि संरचना सबकी अलग-अलग है, लेकिन इनके कार्य आप जैसे जैसे पढ़ोगे पता चलेगा कि इनके कार्य जो है वो आपस में जुड़े हुए रहते हैं। इसीलिए इनको अपन ने किसका भाग बना दिया? अंतः झिल्ली का तंत्र का भाग बना। अब बाकी के जो दूसरे वाले अंग हैं जो दोहरी झिल्ली से घिरे हुए रहते हैं उनमें आते हैं आपके, जैसे मैं लिख देता हूँ यहाँ पे दोहरी झिल्ली वाले कौन कौन है जो इनसे संबंधित नहीं है, मतलब वो भी काम तो करते हैं पर इनसे संबंधित नहीं होते, वो अपना अलग काम करते हैं, इसीलिए उनको अंत झिल्ली का तंत्र के अंदर नहीं रखा गया है। तो कोई पूछे अंत झिल्ली का तंत्र में कौन कौन आता है, तो आपको बोलना है एक तो आता है अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, लयन काय और रसधानी। ये पिछले साल आपके वार्षिक जो परीक्षा हुई थी, अर्धवार्षिक परीक्षा हुई थी, उसमें पूछा हुआ था कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका और गोल्जी काय किस प्रकार से एक दूसरे से अंतर संबंधित है और ये किस तंत्र का भाग है। तो ये अंत झिल्ली का तंत्र के भाग है और इनके कार्य अभी जब आप पढ़ोगे तब पता चलेगा ये एक दूसरे से संबंधित क्यों है।
दोहरी झिल्ली से घिरे हुए जो है आपके वो है सूत्रकणिका। सूत्रकणिका सूत्रकणिका को इंग्लिश में बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका का शक्ति ग्रह। तो यहाँ पे आप माइटोकॉन्ड्रिया भी याद रखना बेटा, माइटोकॉन्ड्रिया। और फिर आता है आपके प्लास्टिड, प्लास्टिड, हाँ प्लास्टिड, क्लोरोप्लास्ट है ना, जिसको आप बोलते हो हरित लवक। क्या बोलते हो? हरित लवक। ये दोनों दोहरी झिल्ली से घिरे हुए हैं और इनका दोनों का काम अलग है। एक ऊर्जा बना रहा है, एक आपके भोजन, पौधों के अंदर भोजन बनाने के काम कर रहा है, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे से अंतर संबंधित नहीं है। परोक्सीसोम, परोक्सीसोम ये भी अलग काम करता है अपना, ये एक दूसरे से अंतर संबंधित नहीं होते। इसी वजह से इनको अंत्य झिल्ली का तंत्र के अंतर्गत नहीं रखते। अंतर, अंत्य झिल्ली का तंत्र के अंतर्गत आपको ये चार चीजें पढ़नी है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, लाइसोसोम और रिक्तिका। यहाँ तक सबका क्लियर है बेटा? अब अपन शुरू करेंगे अंत्य झिल्ली का तंत्र का सबसे पहला भाग, जिसको आप बोलते हो अंतःप्रद्रव्यी जालिका या फिर endoplasmic reticulum. तो देखते हैं अपन अंतःप्रद्रव्यी जालिका क्या है। हाँ, क्लास में पढ़ाया हुआ भी आपके एग्जाम में आ सकता है। मैं ऐसे पूछ सकता हूँ, इनमें से कौन एकल झिल्ली युक्त कोशिका अंग नहीं है, और ऑप्शन में दे दूं अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, लाइसोसोम और माइटोकॉन्ड्रिया। बताओ क्या होगा?
माइटोकॉन्ड्रिया।
माइक्रोफोन।
माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि आपको पता है कि वो तो दोहरी झिल्ली युक्त है, मतलब दो झिल्लियों से घिरा हुआ रहेगा, है ना। तो वो आंसर, ये क्वेश्चन जो मैंने पूछा है अभी आपको नीट 2016 में सवाल आया हुआ है। मतलब देख लो, बातों बातों में ही सवाल निकलेंगे ऐसे जो आपको एग्जाम में नंबर दिला के जाएंगे बेटा, इसलिए थोड़ा ध्यान देना आपको। चलो अब देखते हैं अपन अंतःप्रद्रव्यी जालिका। सबसे पहला है ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका, इंग्लिश में भी इसको लिख देता हूं मैं, endoplasmic reticulum. एंडो, एंडो मतलब अंदर, प्लाज्मिक द्रव्य, प्लाज्मिक और जालिका मतलब रेटिकुलम, रेटिकुलम। ये है आपका अंतःप्रद्रव्यी जालिका। जब सूक्ष्मदर्शी, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी को खोजा गया 1950 के बाद में, है ना, तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं के अंदर आ, कुछ आ, केंद्रक के पास में कोशिका द्रव्य में कुछ चपटे और आपस में जुड़े हुए थैली युक्त और नलिका युक्त एक जाल दिखा, जिसको इन्होंने बोला अंतःप्रद्रव्यी जालिका। तो अपन बनाते इसका चित्र, आप देखो ये हो गई आपकी कोशिका झिल्ली, पढ़ ली अपन ने, कोशिका भित्ति पढ़ ली अपन ने। फिर ये है आपका केंद्रक जो अपने पढ़े पढ़ना है। आज अपन ने शुरू किया है ऐसे, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के नीचे ऐसे दिखे, जो आपस में जुड़े हुए थे। ऐसा एक चित्र दिखा जिसमें जो चपटे भी थे, थैली युक्त और छोटी छोटी नलिकाएँ बनी हुई थी जो आपस में क्या थी, बिखरी हुई थी और जुड़ी हुई थी। इससे इन्होंने बोल दिया अंतःपर्दवी जालिका, endoplasmic reticulum. ठीक है, अब ये अंतःपर्दवी जालिका किससे बनी हुई होती है और इसके कितने भाग होते हैं, तो देखो अंतःपर्दवी जालिका मैं बना रहा हूं, आप ध्यान से देखना। ये अंतःपर्दवी जालिका का चित्र फिर आपको भी बनाना पड़ेगा, इसलिए आप इसको देख लेना अच्छे से। ये तो ये जो आपको भाग, अंदर वाला भाग जो दिख रहा है, है ना, ये अंदर वाला जो भाग है इसको बोलते हैं ल्यूमन। क्या बोलते हैं? ल्यूमन, मतलब गुहा, अंदर वाली गुहा। और ये जो लंबे लंबे ये भाग आपको दिख रहे हैं, ये लंबे लंबे भाग जिनको मैं काला कर रहा हूं, ये लंबे लंबे भाग, इनको बोला जाता है कुंड। क्या बोला जाता है? कुंड। इंग्लिश में इनको बोलते हैं सिस्टर्नी। तो कुंड ल्यूमेन वाला भाग हो गया अंदर, और छोटे छोटे ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल का मतलब होता है नलिकाएं, तो यहाँ पे हिंदी में लिख देता हूं नलिकाएं, नलिकाएं, नलिकाएं होते हैं। और इनसे छोटी छोटी यहां से टूटती है आपके पुटिकाएं। क्या टूटती है? पुटिकाएं। तो यहाँ पे लिख देता हूं पुटिका। तो देखो एक अंतःपर्दवी जालिका आपके तीन चीजों से मिलके बनती है, कुंड से मतलब सिस्टर्नी, नलिकाएं और पुटिकाओं से। तो कोई पूछे अंतःपर्दवी जालिका किसकी बनती है, तो आपको बताना है कुंड, नलिका और पुटिका। आ गया यहां तक समझ में? अच्छा, ये कैसे बिखरे हुए रहेंगे? एक तो ये चपटे कुंड होते हैं इनके अंदर, छोटी छोटी नलियां होती है, और वो जाली का तंत्र जो है वो बिखरा हुआ रहता है। देखो ऐसे, यूं नहीं कि एक के ऊपर एक ऐसे जमे हुए हैं, बिखरे हुए रहते हैं ऐसे, तो जाली बन गई एक तरह की। इसमें तीन चीजें हैं, कुंड, नलिका और पुटिका। और जो अंदर का भाग है खोखला, उसको बोलते हैं ल्यूमन या गुहा।
गुहा। अच्छा और इसके बाहर बाहर क्या रहेगा? कोशिका द्रव्य रहेगा। क्या रहेगा? कोशिका द्रव्य। अब जो आपको ध्यान देना है, कुंड की कई ऐसी सतह होती है, कुंड मतलब अंतःप्रद्रव्यी जालिका की कुछ ऐसी सतह होती है जिसके ऊपर राइबोसोम पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? राइबोसोम पाए जाते हैं। जैसे मैं बनाऊं अभी यहाँ पे, और अब राइबोसोम बना के दिखाऊंगा मैं आपको कि कहाँ होते हैं राइबोसोम, है ना। जैसे ये है, अब कुछ ऐसी सतह है जहां पे राइबोसोम पाए जाते हैं, जैसे यहाँ पे राइबोसोम है, राइबोसोम ऐसे चिपके हुए रहते हैं ना, यूं यहाँ पे राइबोसोम चिपके हुए हैं। तो इस प्रकार की जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका जिसके ऊपर बाहरी सतह पर राइबोसोम चिपके हुए रहते हैं, उसको बोलते हैं खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। क्या बोलेंगे? खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अच्छा, इसको मैं शॉर्ट में लिखता ई आर तो भी समझ में आ जाता ना बेटा। खुरदरी को लिख देता रफ और अंतःप्रद्रव्यी जालिका को लिख देता ई और are. Rough endoplasmic reticulum या फिर खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। और जिस साइड में, जिस पे राइबोसोम नहीं चिपके हुए रहते हैं, जिस कुंड पे राइबोसोम नहीं चिपके हुए रहते हैं, उसको बोलते हैं चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। मतलब जिनके ऊपर राइबोसोम अनुपस्थित होता है उसको बोला जाता है स्मूथ endoplasmic reticulum, चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, स्मूथ endoplasmic reticulum. तो मैं आपकी जगह होता तो क्या क्या समझता कि एक तो endoplasmic reticulum क्या होती है। endoplasmic reticulum कोशिका द्रव्य में पाया जाने वाले एकल झिल्ली युक्त कोशिका अंगक होता है जो केंद्रक के पास में पाया जाता है, ताकि केंद्रक के अंदर जो भी जो चीजें बनेगी वो कोशिका अंतःप्रद्रव्यी जालिका से होते हुए बाहर भेजी जा सकती है। अच्छा, फिर अंतःप्रद्रव्यी जालिका किस किस से बनती है? तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका मेनली तीन अंगों से मिलकर बनती है, कुंड, नलिकाएं और पुटिकाएं। और इसके बीच में जो खोखला भाग होता है उसको बोला जाता है गुहा या ल्यूमन। अच्छा, अब काम क्या है इनके? कुछ अंतःप्रद्रव्यी जालिका के जो कुंड होते हैं उनके ऊपर राइबोसोम पाए जाते हैं। तो राइबोसोम की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर दो तरह की अंतःप्रद्रव्यी जालिका इंसान के शरीर में बनती है। एक होती है खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, ये ऐसी जालिका है जिसके ऊपर राइबोसोम के कण पाए जाते हैं। और एक होती है चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, स्मूथ endoplasmic reticulum, जिसके ऊपर राइबोसोम नहीं पाए जाते। अब ध्यान से देखना, जो ये राइबोसोम जो होते हैं इनका काम होता है प्रोटीन बनाना। तो आपसे एक सवाल पूछे पूछा गया था पहले भी कि खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका का क्या कार्य है। ऑप्शन आया था वसा का संश्लेषण करना, प्रोटीन का संश्लेषण करना, विटामिन का संश्लेषण करना या कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करना।
बताओ, खुरदरी अंत्यपर्दवी जालिका का क्या?
प्रोटीन का संश्लेषण करना।
हाँ क्योंकि खुरदरी पे क्या पाया जाता है? राइबोसोम पाया जाता है। और ये राइबोसोम जो है, ये प्रोटीन का निर्माण करते हैं तो वसा तो कर नहीं सकते तो खुरदरी जो है, वो आपके प्रोटीन निर्माण में, प्रोटीन संश्लेषण और स्त्रवण में सक्रिय भाग लेती है, ठीक है ना? तो प्रोटीन का संश्लेषण कौन करता है? खुरदरी अंतःपर्दवी जालिका के ऊपर पाए जाने वाले राइबोसोम, प्रोटीन का संश्लेषण। और जो चिकनी अंत्यपर्दवी जालिका है बेटा, चिकनी अंत्यपर्दवी जालिका जो काफी फैली हुई रहती है केंद्र के आसपास में, ये वसा का, वसा या फिर मैं बोलूं फैट या फिर मैं बोलूं लिपिड, क्या बोलूं? लिपिड, तीनों एक ही बात है, लिपिड का संश्लेषण करती है, क्योंकि राइबोसोम पाए नहीं जाते इनके ऊपर, तो ये क्या करती है? लिपिड बनाती है, वसा बनाती है, चिकना बनाती है, इसीलिए आपका जो है, हाँ। और लिपिड की भांति यहाँ पे स्टीरोइड भी बनते हैं। क्या बनते हैं? स्टीरोइड। सर स्टीरोइड क्या होते हैं? स्टीरोइड होते हैं बेटा दवाइयां जो आपको दर्द से छुटकारा दे। तो आपके शरीर में भगवान ने पहले से ही अंतःपर्दवी जालिका बना रखी है, जिससे स्टीरोइड हार्मोन बनते हैं, और स्टीरोइड हार्मोन बनने से आपके शरीर में जो दर्द है वो थोड़ा अपने आप ही कम हो जाता है। तो अंतःपर्दवी जालिका का और पूरा काम समझ में आ गया आपको? यहाँ पे काम क्या है इसका? हाँ, बनी हुई किससे पता चल गया? कुंड, पुटिका और नलिकाओं से ल्यूमन पाई जाती है, जिसमें राइबोसोम होते हैं वो खुरदरी अंतःपर्दवी जालिका मतलब रफ endoplasmic reticulum, और जिसमें नहीं पाई जाती वो चिकनी अंतःपर्दवी जालिका मतलब स्मूथ endoplasmic reticulum. जिसमें राइबोसोम होता है वो प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करती है और पूरी जगह पे फैली हुई रहती है और हर जगह जगह पे प्रोटीन को पहुंचाने का काम करेगी। प्रोटीन को पहुंचाने का मतलब होता है टैगिंग करना, कि मतलब मैं आ, ये प्रोटीन जो है ये मेरी पुटिका से निकल के गोल्जी काय तक जाएगा, तो यहाँ से ये संश्लेषण कर देगी, उनको पैक करके भेज देगी किसको? गोल्जी काय को। तो और चिकनी अंतःपर्दवी जालिका आपकी क्या बनाती है? वसा या लिपिड, और साथ साथ में बनाती है स्टेरॉइडल हार्मोन। स्टेरॉइड हार्मोन क्या होते हैं? जो आपको दर्द से छुटकारा देते हो, जिससे दर्द कम होता है। आया बेटा समझ में? बोलो जल्दी, सबका क्लियर? एक बार थम्स अप कर दो। Okay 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 okay, three candidate ने किया है, फोर फिफ्थ फाइव। गेलो जीवराज जी आपको आया बेटा समझ में? जीवराज वो चला गया कहीं पे, माँ तो दुख भी को।
हाँ नहीं गया। <laughs> आ गया। चलो अब अपन देखते हैं कि गोल्जी काय क्या होता है, गोल्जी उपकरण क्या होता है, और ये भी अंत झिल्ली का तंत्र से संबंधित होगा बेटा, ध्यान रखना है ना। अभी मैं बताऊँगा आपको कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका के अंदर जो भी चीजें बनती है, चाहे वो प्रोटीन हो चाहे वसा हो, ये स्थानांतरित होते हैं किसके द्वारा, गोल्जी काय के द्वारा। और इसीलिए अपन ने कहा है कि ये अंत्य झिल्ली का तंत्र के भाग हैं। कौन कौन? अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी उपकरण मतलब गोल्जी बॉ-, golgibody और लाइसोसोम और रिक्तिका। तो अपन चारों को लाइन से पढ़ रहे हैं। अब आता है आपके गोल्जी उपकरण, पहला तो कंप्लीट हो गया, दूसरा है आपका गोल्जी उपकरण। गोल्जी उपकरण अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। आ, इसको खोजा था कैमिलो गोल्जी ने, कैमिलो गोल्जी 1988 में, इसीलिए इसका नाम पड़ गया golgibody. तो जब इन्होंने आ, जो आपका केंद्र के पास में जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का खोज हो गया था, और उसके बाद में केंद्र के पास में ये मिल गई थी endoplasmic reticulum, तो एक वैज्ञानिक थे कैमिलो गोल्जी, इन्होंने क्या किया, आ, एक बार वापिस पूरी कोशिका को देखा तो इनको दिखा कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका के जस्ट नीचे की साइड में, जहां जहां अंतःप्रद्रव्यी जालिका उसके जस्ट नीचे की साइड में कुछ और अलग-अलग नलिकाएं बनी हुई है, कुछ जालिकावत संरचनाएं बनी हुई है, है ना। और किसके अंदर देखी, तंत्रिका कोशिकाओं के अंदर। मतलब सर इसने कोशिका का किसका अध्ययन किया था, आरबीसी का किया, डब्ल्यूबीसी का किया, हाथ की कोशिका का किया, पैर की कोशिका। तो इन्होंने मस्तिष्क की जो कोशिकाएं होती है, तंत्रिका कोशिकाएं, उनको देखा और उसमें पता चला कि ये जो जालिकावत संरचनाएं हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका के नीचे, ये अलग संरचनाएं हैं और इनका कार्य भी अलग-अलग है। तो इनको इन्होंने नाम दे दिया, क्योंकि गोल्जी ने खोदा था, खोजा था इसको, इसीलिए नाम पड़ गया गोल्जी काय, गोल्जी काय। अब ये बनती कैसे है, तो ये भी आपके बहुत सारी चपटी डिस्क के आकार की थैलियों से या कुंड से मिलकर बनती है, और जिनका व्यास जो होता है वो 0.5 माइक्रोमीटर से 1 माइक्रोमीटर तक होती है। अब कैसे सर, उसमें और इसमें अंतर क्या है, तो देखना इसमें और इसमें अंतर क्या है। ये मैं बना रहा हूं अंतःप्रद्रव्यी जालिका, और आप खुद अंतर देखना कि अंतर क्या है। ये तो मैंने बनाई अंतःप्रद्रव्यी जालिका, इसमें कुंड है, नलिकाएं हैं और पुट्टिकाएं हैं। ये पुट्टिकाएं यहां बना देता हूं, चलो ये पुट्टिकाएं, ये पुट्टिकाएं, ठीक है। अब मैं बना रहा हूं गोल्जी काय, और दोनों में अंतर देखना कि क्या अंतर है।
इसमें और इसमें अंतर दिखा बेटा, ये सब एक दूसरे से जुड़ी हुई है नलिकाएँ, और जो कुंड है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है, जुड़े हुए हैं। जबकि इनके अंदर जो आपके कुंड होते हैं वो सारी जगह से नहीं जुड़ते, कुछ विशेष जगह से ही जुड़ने का काम करते हैं। सब जगह से कनेक्ट नहीं होते, कुछ विशेष जगह से ही कनेक्ट होते हैं, और कनेक्ट होए भी नहीं तो जैसे एक डंबल पहले रख दो आप ऐसे, फिर दूसरा डंबल इसके ऊपर रख दो ऐसे, फिर तीसरा डंबल रख दो आप ऐसे, ये देखो। तो अब ये एक दूसरे से जुड़े हुए बहुत ही कम होते हैं। इनको बोलते हैं कुंड। क्या बोलते हैं? कुंड। और बीच वाले ये भाग को बोलते हैं नली, नलियाँ। और जो ये उभरे हुए भाग है इनको बोलते हैं पुट्टिका, पुट्टिका। तो एक बात इन दोनों में कॉमन है कि दोनों के अंदर ही कुंड पाई जाती है, नलियाँ पाई जाती है और पुट्टिकाएँ पाई जाती है। लेकिन अंतःप्रद्रव्यी जालिका की जो नलियाँ होती है, जो कुंड, कुंड होते हैं, वो एक दूसरे से समानांतर रूप से जुड़े हुए रहते हैं, जबकि इनके कुंड और नलियाँ आपस में अलग-अलग होते हैं, जुड़े हुए नहीं होते। इनका व्यास कितना है, मतलब ये कितने छोटे हैं, पॉइंट पांच माइक्रोमीटर से एक माइक्रोमीटर तक के व्यास वाले छोटे-छोटे डिस्क के आकार की थैलियाँ या कुंड से मिलकर गोल्जी काय का निर्माण होता है। ये एक दूसरे के समानांतर ढेर के रूप में मिलते हैं। जैसे देखो ये, फिर ये, फिर ये, फिर नीचे, फिर नीचे, फिर नीचे, ऐसे चलता रहेगा। इसीलिए इनको समानांतर जालिकाएँ कहते हैं। क्या कहते हैं? समानांतर जालिकाएँ। एक सवाल आया था बेटा, वो भी बता दूँ आपको। पादप के अंदर जो गोल्जी काय पाया जाता है उसको गोल्जी काय नहीं कहते, उसको कहते हैं डिक्टियोसोम। क्या कहते हैं? डिक्टियोसोम। तो पादप में जो गोल्जी काय होता है, पादप में गोल्जी काय को क्या कहा जाता है? गोल्जी काय को कहा जाता है डिक्टियोसोम। ये याद रखना बेटा आपको, ये सवाल पूछा हुआ है इसलिए बता दूँ, आपके एनसीईआरटी किताब में नहीं है पर आपको ये लिख लेना है, डिक्टियोसोम कहते हैं। अच्छा, अब देखो गोल्जी काय की कुंड या थैलियाँ जो है वो समानांतर होती है और एक दूसरे के ऊपर ढेर के रूप में मिलती है, इसलिए इनको जालिकाएँ कहते हैं। और कुंडों की संख्या अलग-अलग होती है, किसी के अंदर दस हो सकती है, किसी के अंदर बीस हो सकती है। अब चित्र बना के मैं बता रहा हूँ, ये हुआ आपका केंद्रक और ये हुई आपकी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ये इसके जस्ट अपोजिट साइड में विपरीत दिशा में पाया जाता है आपके गोल्जी काय, ऐसे, ठीक है ना। अब मैं चित्र यहाँ पे देखो, वापस ध्यान से देखना, ऐसे बनता है।
ऐसे बनता है, ठीक है। तो जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका के सामने, अंतःप्रद्रव्यी जालिका के सामने जो रहता है, उस सतह को बोला जाता है सिस। क्या बोला जाता है? सिस सतह, सिस सतह, या फिर इसको हिंदी में अपन बोलते हैं निर्माणकारी सतह। क्या बोलते हैं? निर्माणकारी सतह, निर्माणकारी सतह। ये याद रखना, यहाँ से सवाल बहुत आया हुआ है, इसलिए वापस ध्यान से सुन लेना। अंतःप्रद्रव्यी जालिका के पास वाली जो सतह होती है, जो थोड़ी ऐसे उभरी हुई होती है, इसको बोलते हैं सिस सतह या निर्माणकारी सतह, निर्माणकारी सतह भी बोला जाता है। और या फिर इसको उन्नतदार क्या बोलते हैं, या उभय, आपने पढ़ा होगा ना, अवतल और उत्तल, तो ये उत्तल सतह है। कैसी सतह है? उत्तल सतह। तो उत्तल सतह बोलो, चाहे सिस सतह बोलो, चाहे निर्माणकारी सतह बोलो, ये तीनों ही एक ही बात है। और ये कहाँ रहती है आपके, ये कहाँ पे रहती है? अंतःप्रद्रव्यी जालिका के पास में। और जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका से दूर जो है, जो ये अंदर धसी हुई है, ये या ये या फिर ये, इसको बोलते हैं ट्रांस सतह। क्या बोलते हैं बेटा? ट्रांस सतह। इसको बोला सिस, इसको बोल दिया ट्रांस, उल्टी, ठीक है। और दूसरा इसको बोलते हैं परिपक्वन सतह, परिपक्वन सतह, और या फिर इसको बोलते हैं अवतल सतह, अवतल सतह। तीनों चीजें ध्यान रखना कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका के सामने वाला जो भाग है उसको बोलेंगे निर्माणकारी सतह, सिस सतह या फिर उत्तल सतह, और उससे दूर वाला जो भाग है उसको बोलेंगे ट्रांस सतह, परिपक्व सतह या फिर अवतल सतह। ये एक इस चित्र के अंदर ऐसा दिखाया हुआ है। अब इनका काम क्या होता है सर, काम क्या है, है ना? तो देखो, गोल्जी काय का जो मुख्य कार्य होता है वो अंतःप्रद्रव्यी जालिका में जो द्रव्य है या फिर कोशिका द्रव्य के अंदर जो द्रव्य है, उस द्रव्य को पुटिकाओं में भर भर के लक्ष्य कोशिका तक पहुंचाना या जहां पे भी आपको पहुंचाना है वहां तक भेजने का काम कौन कर रहा है? अब होगा कैसे ये, जैसे मैं बताऊं कि आपके अंतर डीएनए में मान लो कोई प्रोटीन बना है या डीएनए में कोई चीज बनी है, मैसेंजर आरएनए बना है या अमीनो अम्ल बना है, कुछ भी बना है डीएनए के अंदर, मतलब केंद्रक के अंदर। अब वो केंद्रक किसको देगा ये चीज? ये देगा अंतर्प्रद्रव्यी जालिका को, क्योंकि केंद्रक के पास में तो अंतर्प्रद्रव्यी जालिका है। अंतःप्रद्रव्यी जालिका उसको क्या करेगी? गोल्जी काय को भेज देगी। किसको भेज देगी? गोल्जी काय को। तो गोल्जी काय क्या करता है? गोल्जी काय अपने अंदर से कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं गोल्जी काय के अंदर, जो उस अंतःप्रद्रव्यी जालिका से जो पुटिका मिली है उसके ऊपर कुछ विशेष प्रकार का चिन्ह लगा देती है कि भाई ये अब मैंने, ये मेरे से गुजर चुका है, ठीक है, और उसको भेज देगी आगे कहां पर, जहां पे भी उसको जाना है।
इससे ये स्पष्ट होता है कि गोल्जी काय का अंतःप्रद्रव्यी जालिका से निकट संबंध है, क्योंकि अंतःप्रद्रव्यी जालिका पर उपस्थित जो राइबोसोम होते हैं वो बनाते हैं प्रोटीन। ये प्रोटीन सिस सिरे से होते हुए, सिस सिरे से होते हुए कहाँ जाते हैं? गोल्जी काय के अंदर। और ट्रांस सतह से जब बाहर निकलते हैं तो ये प्रोटीन एक अलग चिन्ह लेके बाहर निकलते हैं। तो इससे पता चल जाता है कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका और गोल्जी काय एक दूसरे से संबंधित है। अब मैं बताऊं कैसे, देखना ध्यान से। तो गोल्जी काय का काम तो अपने को समझ में आ ही गया, एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसी चीज को भेजना। तो मान लिया कि यहां से ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका और यहां से जो राइबोसोम है उन्होंने बनाया कुछ प्रोटीन, तो ये प्रोटीन है, ये ये प्रोटीन बनाया, ठीक है। ये प्रोटीन कहाँ जाएगा? ये जाएगा आपके गोल्जी काय के सिस सतह पे जाएगा। किस पे जाएगा? सिस सतह पे, या फिर मैं बोलूं निर्माणकारी सतह पे। तो यहाँ पे आया, यहाँ पे अंदर आ गया, ये लो यहाँ पे आ गया। तो मैं इसको काले से नहीं बना के इसको बनाता हूँ दूसरे से, यहाँ पे आ गया ये प्रोटीन, ठीक है। अब ये सिस सतह से अंदर निकला आया है और ट्रांस सतह से, ट्रांस सतह से बाहर निकलेगा, लेकिन बाहर निकलने से पहले इसके ऊपर एक कवर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? कवर आ जाएगा। मान लो प्रोटीन अंदर घुसा था तो गोल्जी काय में आने के बाद में जो ये चीज बाहर निकल रही है इसको बोलेंगे ग्लाइकोप्रोटीन। क्या बोलेंगे? ग्लाइकोप्रोटीन। तो सर मैंने तो भेजा प्रोटीन, पर बाहर निकला ग्लाइकोप्रोटीन। तो इस मेथड को कहते हैं टैगिंग करना, मतलब चिन्ह लगाना। तो यहाँ पे चिन्ह लग गया किसका? ग्लाइको का। सर मान लो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती और वो वसा भेजती और ये वसा अंदर आता और फिर ट्रांस सतह से बाहर निकलता परिपक्व होके, तो इसको क्या कहते हैं? इसको बोलते थे ग्लाइकोलिपिड। क्या बोलते थे? ग्लाइकोलिपिड। तो गोल्जी काय का काम क्या होता है? ये अंतःप्रद्रव्यी जालिका से या कोशिका द्रव्य से प्रोटीन और लिपिड को उठा के उसके क्या कर देता है, उसको चिन्ह लगा देता है कि भाई ये प्रोटीन है तो ये बन गया ग्लाइकोप्रोटीन और लिपिड है तो ये बन गया ग्लाइकोलिपिड। और अब ये एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए तैयार होते हैं। आया बेटा समझ में? सिंपल चीज है, बस ध्यान आपको ये रखना है कि अच्छा एक सवाल मैं बता दूं आपको, आ, पूछा था सवाल क्या था वो भी बता देता हूँ। ये आया था आपके नीट दो हजार बीस सत्रह में, सत्रह के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। आ, हाँ, ग्लाइकोसाइलेशन, ग्लाइकोसाइलेशन की क्रिया किस अंग में होती है? ग्लाइकोसाइलेशन की क्रिया किस अंग में होती है? ऑप्शन में दिया हुआ था अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, लाइसोसोम और रिक्तिका।
ग्लाइकोसाइलेशन किसमें होती है बेटा? अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, लाइसोसोम या फिर रिक्तिका? कोई करेगा आंसर? सर
थिंक सर अंतःपर्दीय जालिका
नहीं, देखो अंतःप्रद्रव्यी
या
सर रिक्तिका।
जालिका तो क्या कर रही थी?
माइक्रो
हाँ रिक्तिका नहीं, रिक्तिका नहीं।
सर रिक्तिका।
नहीं नहीं गोल्जी का ही होगा सर।
हाँ गोल्जी का ही होगा ना भाई, क्योंकि देखो यहाँ से तो प्रोटीन और वसा बनते हैं, ये जैसे ही अंदर आए तो बन गया क्या, ग्लाइको, ये देखो ग्लाइको है ना, ग्लाइको प्रोटीन बन गया, और इधर क्या बन गया, ग्लाइकोलिपिड बन गया। वसा को क्या बोला मैंने, लिपिड बोलते हैं, तो ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन कौन बनाता है सर? ये बनाता है। इस, इस तरीके को अपन बोलते हैं ग्लाइकोसाइलेशन। ये आपकी किताब में नहीं है, लेकिन नीट में मैंने बोला ना दो तीन सवाल आपकी किताब से बाहर के भी आते हैं, उनमें से एक सवाल ये आया था कि ग्लाइकोलेशन की प्रक्रिया जो होती है वो किस में समाप्त होती है या कौन सबसे प्रभावी ढंग से उसको करता है। ऑप्शन में थे अंतःप्रद्रव्यी जालिका, तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका सिर्फ प्रोटीन और वसा बनाती है, ग्लाइकोलाइशन, ग्लाइकोसाइलेशन नहीं करती। फिर आया था गोल्जी काय, तो गोल्जी काय में अपन ने देखा कि ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड बन गए, इनके चिन्ह लग गए, तो ये चिन्ह लगाने की जो प्रक्रिया है वही कहलाती है ग्लाइकोसाइलेशन। लाइसोसोम तो पाचन का काम करेगा, और विक्यो, रिक्तिका जो है वो चीजों को इकट्ठा करने का काम करती है, संचित करने का काम करती है, इसका मतलब ये हो नहीं सकता। तो ये हो गया आपका golgibody. ये नीट 2017 में सवाल आया हुआ है बेटा, नीट 2017। तो आज आपने पढ़ लिया कोशिका भित्ति, अंतःप्रद्रव्यी जालिका और गोल्जी काय। एक बार उसको समअप कर लेते हैं फटाफट। कोशिका भित्ति बनती है आपके सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज, पेक्टिन और प्रोटीन की पादपों के अंदर, और एल्गी के अंदर बनती है गैलेक्टोज, मेनोज, सेल्यूलोज और कैल्शियम कार्बोनेट की। इनका काम क्या होता है? दो कोशिकाओं का आपस में संबंध स्थापित करना, कोशिका को मजबूती देना और कोशिकाओं में से आदान प्रदान करने का काम कोशिका भित्ति करवाती है। जीवाणुओं का संक्रमण भी नहीं होने देती। तो ये हो गई कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति तीन चीजों से मिलकर बनती है, प्राथमिक भित्ति, द्वितीयक भित्ति और मध्य पटलिका। मध्य पटलिका किसकी बनती है? कैल्शियम, मैग्नीशियम, पेक्टेट की बनती है। सवाल आया हुआ इसलिए ध्यान रखना। चलो अब हो गया आपके आ, अच्छा, दो कोशिकाओं के कोशिका द्रव्य को संबंधित कौन करता है? प्लाज्मोडेस्मेटा, जो कि मध्य पटलिका और कोशिका भित्ति के बीच में पाया जाता है। प्लाज्मोडेस्मेटा, जीव द्रव्यकारी तंतु, हिंदी में क्या बोलते हैं? जीव द्रव्यकारी तंतु। फिर अपने पढ़ा अंतः झिल्ली का तंत्र, मतलब ऐसे अंग जो एक दूसरे से संबंधित है, उसमें चार अंग आते हैं, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, गोल्जी काय, लाइसोसोम और रिक्तिका। तो आज अपन ने पढ़ा अंतःप्रद्रव्यी जालिका पहले तो, जो कि बनती है कुंड, नलिकाएं और पुटिकाओं से, जो केंद्रक के चारों तरफ रहती है जुड़ी हुई, और इनका काम होता है कि केंद्रक से जो भी संदेश आ रहा है उसको आगे भेजना। कुछ अंतःप्रद्रव्यी जालिका के ऊपर राइबोसोम पाए जाते हैं, तो जिनके ऊपर राइबोसोम होते हैं वो खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है, मतलब रफ endoplasmic reticulum, और किसी किसी के ऊपर ये राइबोसोम नहीं पाए जाते तो वो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो कि आपके स्मूथ endoplasmic reticulum के नाम से जानी जाती है। जो रफ endoplasmic reticulum है खुरदरी, उस पे राइबोसोम होते हैं, इसलिए वो प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेती है, जबकि जो चिकनी वाली है अंतःप्रद्रव्यी जालिका वो लिपिड या वसा के संश्लेषण में भाग लेती है, और खासकर स्टेरॉइडल हार्मोन चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका से बनते हैं। फिर आया अपने गोल्जी उपकरण। तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका के जस्ट नीचे की साइड में बहुत सारी जालिकावत संरचनाएं पाई जाती है जो कुंड से मिलकर बनती है और जो समानांतर रूप से नलिकाओं के रूप में एक दूसरे के ऊपर जमी हुई रहती है, उसे कहते हैं गोल्जी काय। इसको खोजा था कैमिलो गोल्जी ने उन्नीस अठारह सौ अट्ठानवे में, अठारह सौ अट्ठानवे मैंने गलती लिख दिया, अठारह सौ अट्ठानवे में खोजा था। फिर इसमें दो सतह होती है, जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका के तरफ होती है उसको बोलते हैं निर्माणकारी सतह, उन्नतोदर या सिस सतह या उत्तल सतह, और जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका से दूर होती है उसको बोला जाता है अवतल सतह या परिपक्व सतह या ट्रांस सतह। और दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़ी हुई इसलिए है कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका से जो भी प्रोटीन या लिपिड आएगा ये गोल्जी काय में जाने के बाद में वहां पे उसमें चिन्ह लगेगा और ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन बनेंगे, फिर एक जगह से दूसरी जगह पे जाएंगे। तो ये हुआ आपका तीनों अंग। कल पढ़ेंगे लाइसोसोम और रिक्तिका। ओके बेटा, कोई प्रॉब्लम? एक बार थम्स अप करके बोलो यस और no. Each and every candidate. Okay Sadrupa, Manisha, Sanu, Ajender, okay. Anita बेटा क्लियर? ठीक है। जीवराज, जीवराज ओके। अंकित, चलो मिलते हैं फिर कल, पढ़ेंगे रिक्तिका और लाइसोसोम। Tata, bye bye.